साफ पानी में पनपने वाले डेंगू के मच्छर ने पूरे विदर्भ में आतंक मचा रखा है। अब स्थिति ये है कि खराब पानी में पनपने वाले मलेरिया के मच्छरों ने भी लोगों को हलाकान करना शुरू कर दिया है। गत वर्ष की तुलना में इस बार इनकी तीव्रता कुछ ज्यादा ही है। पिछले वर्ष पूर्व विदर्भ में मलेरिया के सात हजार इक्यावन मरीज मिले थे, जबकि जनवरी से लेकर अब तक यानी करीब साढ़े नौ महीने में सात हजार आठ सौ ग्यारह से अधिक मरीज मिले हैं। इतना ही नहीं, इस कालावधि में बारह मरीजों की जान भी चली गई।
स्वास्थ्य विभाग पुणे कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार विभाग में 1 जनवरी से 31 दिसंबर तक 2020 तक सात हजार इक्यावन मरीज मिले थे। इनमें सर्वाधिक छह हजार चार सौ पचासी मरीज अकेले गढ़चिरौली जिले में थे। वहीं भंडारा में 14, गोंदिया में तीन सौ सैंतालीस, चंद्रपुर ग्रामीण में एक सौ छियानवे, Nagpur ग्रामीण में तीन और सिटी में छह मरीज मिले थे। चंद्रपुर सिटी और वर्धा जिले में कोई भी मरीज नहीं मिला था। एक जनवरी से 14 सितंबर 2021 तक 7,811 मरीज मिले हैं। इनमें सबसे अधिक 7,300 मरीज अकेले गढ़चिरौली जिले में मिले। वहीं भंडारा में सात, गोंदिया में तीन सौ इक्यासी, चंद्रपुर ग्रामीण में 111, Nagpur ग्रामीण में पाँच, सिटी में चार, वर्धा जिले में तीन मरीज मिले हैं। गत वर्ष की तरह ही इस बार भी चंद्रपुर शहर में एक भी मरीज नहीं मिला। पिछले दो वर्ष से चंद्रपुर शहर में मलेरिया का कोई भी मरीज नहीं मिलने पर मनपा द्वारा मरीजों का पंजीयन किया जा रहा है या नहीं, इस पर संदेह बना हुआ है। जानकार मानते हैं कि मलेरिया जैसी बीमारी का इलाज आसानी से हो जाता है। यही वजह है कि टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद मरीज डॉक्टरों से दवाई लेकर घर पर ही इलाज करा लेते हैं। इस वजह से मलेरिया के मरीजों की संख्या मनपा और स्वास्थ्य विभाग के पास दर्ज नहीं होती, जबकि सरकारी नियमानुसार नोटिफाइड बीमारी होने से संबंधित डॉक्टर द्वारा महानगर पालिका या स्वास्थ्य विभाग को जानकारी दी जानी चाहिए। इस हिसाब से देखा जाए तो मरीजों का आंकड़ा और बढ़ सकता है।